अब बात करते हैं इसके फॉर्मूले की कि जो फॉर्मूला है वो कैसे बनेगा और सिंपल इंटरेस्ट से कंपाउंड में कैसे जाएँगे और डायरेक्टली अगर कंपाउंड निकालना है तो क्या करेंगे और अगर परसेंटेज की फॉर्म में लेके चलें तो वहाँ से कंपाउंड इंटरेस्ट को कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले मान लेते हैं आपके पास प्रिंसिपल है जो वो दस हज़ार रुपये है, रेट है वो आपका टेन परसेंट है और टाइम है जो वो आपका है टू ईयर। तो सबसे पहले हम सिंपल इंटरेस्ट निकालते हैं पहले साल का। तो दस हज़ार रुपये मल्टीप्लाई टेन मल्टीप्लाई एक साल के लिए निकालना है आपको, तो डिवाइड बाई सौ, तो ये आपका आ जाएगा एक हज़ार रुपये। जब हम कंपाउंड की बात करते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि अगले साल के लिए जो आपका प्रिंसिपल होगा वो पहले साल का जो अमाउंट है उसे हम प्रिंसिपल में काउंट करेंगे। तो दस हज़ार रुपये उसका प्रिंसिपल था और इंटरेस्ट जो रेट आया उसका आया है हज़ार रुपये, तो यहाँ पे जो प्रिंसिपल है वो हो जाएगा ग्यारह हज़ार रुपये। अब ग्यारह हज़ार रुपये का फिर वही दस परसेंट निकालना है एक साल के लिए, तो ये आएगा ग्यारह सौ रुपये। जब इस ग्यारह सौ रुपये को हम ग्यारह हज़ार में जोड़ेंगे तो ये आपका आ जाएगा अमाउंट आफ्टर टू ईयर। तो इसको हम कहेंगे कंपाउंड अमाउंट। जब आपके पास टोटल अमाउंट दस हजार रुपये था, यदि उसको इसमें से माइनस कर दें तो जो इक्कीस सौ रुपये है वो आपका आ जाएगा कंपाउंड इंटरेस्ट। यदि हम इसको सिंपल सिर्फ सिंपल सिंपल इंटरेस्ट से निकालते तो हम इसको डायरेक्टली ऐसे करते, दस हजार का दस परसेंट दो साल के लिए, तो आपका आंसर आता दो हजार रुपये। बट अब जो आपका आंसर आया है वो आया है इक्कीस सौ रुपये। तो जो सौ रुपये आपका ज़्यादा बढ़ा है वो बढ़ा है इस हजार रुपये के ऊपर। तो ये कॉम्बिनेशन होता है सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट के बीच। अब इसकी कंडीशन में लेते हैं कि यदि हम इसे परसेंटेज में एक साथ लेके चले तो यदि हम दस हजार रुपये का दस परसेंट निकालें और इसी में ऐड कर दें, जो कि हमने यहाँ पे दो स्टेप में किया है। पहले इसका दस हजार रुपये का दस परसेंट निकाला और इसको फिर हमने इसमें कर दिया ऐड। तो यदि हम इसको कंबाइंड लेके चलें तो यदि मैं दस हजार रुपये में दस हजार का दस परसेंट ऐड कर देता हूं तो डायरेक्टली आपका क्या आ जाएगा, ग्यारह हजार आ जाएगा। तो इस, इसको यदि सोल्व करें तो दस हजार आपका आएगा common, one plus ten by hundred. तो ये आपका होता है वन साल, वन ईयर के लिए। यदि, यदि इससे आगे यदि हम इसको दो साल का लेके चलें तो फिर क्या करना होगा, इसी को हम ऐड कर देते हैं इसके टेन परसेंट में इसकी तरह। तो ये आपका हो जाएगा दस हजार one plus ten by hundred, इसमें हमने ऐड करना है दस हजार का same one plus ten by hundred का टेन परसेंट। तो ये और ये दोनों कॉमन है तो इसको फिर कॉमन निकालेंगे तो ये आएगा वन प्लस ना दस हजार one plus ten by hundred, और यहाँ से जब इसको लेंगे तो वन आएगा, ये आएगा तो यहाँ पे one plus ten by hundred. तो ये फॉर्म कन्वर्ट होती रहेगी आपकी कि जब हम इसको परसेंटेज की कंडीशन में लें कि हम पहले दस हजार रुपये में उसका दस परसेंट ऐड कर दें, फिर जो वैल्यू आई उसको उसमें दस परसेंट फिर ऐड कर दें, और जब उनको हम सॉल्यूशन लेके चलते हैं तो वो इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये जो दो-, दोनों चीज़ें बिल्कुल सेम है तो इनको कंबाइंड पावर में ले लेते हैं, तो ये आपका हो जाएगा दस हजार one plus ten by hundred की पावर टू। तो ये होता है आपका रियल फॉर्मूला। अब इसको यदि हम फॉर्मूले में कन्वर्ट करते हैं तो ये हो जाएगा अमाउंट बराबर होता है principal one plus R by hundred की पावर टी। तो ऐसे बनता है आपका फॉर्मूला जो कि बुक में आप देखते होंगे। तो ये जो फॉर्मूला होता है ये आपका अमाउंट निकलता है इसमें कि अमाउंट बराबर होता है प्रिंसिपल ब्रैकेट में one plus R by hundred और इसकी पावर टू। तो ये आपका था परसेंटेज के अकॉर्डिंग क्वेश्चन और ये था आपका सिंपल इंटरेस्ट के अनुसार। यदि हम ब्याज को प्रिंसिपल में जोड़ के उसके बाद फिर ब्याज निकालते हैं तो वो कहलाएगा आपका चक्रवृद्धि ब्याज, क्योंकि उसके अंदर हम ब्याज पर भी ब्याज लेते हैं और मेन जो आपका प्रिंसिपल था उस पर भी ब्याज लेते हैं।